जय हिंद। तो कैसे हैं आप सब? बढ़िया है ना? पढ़ाई वढ़ाई कर रहे हैं ना? ठीक है। देखिए दोस्तों, पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है, पर साथ ही साथ ना अपने हेल्थ का भी ध्यान रखा करिए। हेल्थ अगर अच्छी रहेगी ना तो पढ़ाई करने में इतना मज़ा आएगा कि आप सोच भी नहीं सकते। तो फिट रहिए, पढ़ाई कीजिए एंड कसरत कीजिए, योगा कीजिए, कुछ भी कीजिए, मतलब फिट रहिए बस। क्योंकि फिट बंदा ना जितनी तेज़ी से किसी भी चीज़ को याद कर सकता है ना, उतना मतलब एक कमज़ोर बंदा या बीमार बंदा या फिट नहीं है, पेट निकला हुआ, अनहेल्दी बीमारी पकड़ रखी है, वो नहीं कर सकता। ठीक है, तो फिट रहिएगा, दिमाग को शांत कीजिए एंड सबसे ज़रूरी, अगर और तेज़ी से अगर आपको चीज़ें याद करनी है तो वन स्टॉप सॉल्यूशन है आपका, मेडिटेशन कीजिए। मेडिटेशन करना ज़रूरी होता है, दस पंद्रह मिनट कीजिए। ऐसा नहीं है कि बाबा बन गए एकदम कि आज ही एकदम भगवान ब्रह्मा से आज हम वरदान मांग लेंगे, ऐसा नहीं। दस पंद्रह मिनट मेडिटेशन कीजिए, काफ़ी है। तो दोस्तों हमने कल दो पार्ट कर चुके हैं। हम क्लास सेवन्थ की जो आपकी हिस्ट्री एनसीईआरटी कर रहे हैं, chapter number seven tribes nomads and settled communities, उसका दो पार्ट हमने किया। आज उसी का ये आखिरी पार्ट है, आपका थर्ड पार्ट है। ये वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी क्योंकि इसमें एक ही चीज़ मेरे को आपको बतानी है। हमने कल गोंड्स कम्युनिटी के बारे में पढ़ा था, जो आपकी ट्राइबल कम्युनिटी थी गोंड्स, जो सेंट्रल इंडिया में पाई जाती थी, उनके बारे में पढ़ा था। आज एक और कम्युनिटी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, द अहोम्स, इनके बारे में भी हम थोड़ा जानेंगे, ठीक है। तो दोस्तों मेरा नाम Saurav Raj है और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Knowledge Castle पे। फटाफट यार, अगर आप नए हैं या पुराने भी अगर वीडियोस देख रहे हैं तो Knowledge Castle को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट दिखाइए एंड बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ठीक है, प्लीज़ सब्सक्राइब। तो दोस्तों अहोम्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। देखिए अहोम्स कौन थे, देखिए ये भी एक ट्राइबल कम्युनिटी थी, ठीक है, ट्राइबल कम्युनिटी थी। अब देखिए गोंड्स जब मैंने आपको पढ़ाया तब आपको कुछ मैंने आपको बताया था कि हमेशा यही नहीं होता कि ट्राइबल कम्युनिटी इन जो हमने मतलब पाँच हज़ार साल पहले हम देखते थे कि वो हंटर गैदर्स निकले, ये कुछ भी मतलब पत्ते वत्ते बांध लिए उसके बाद शिकार करने चले गए, नहीं। या आज भी अगर देखिएगा तो ट्राइबल्स बोलते तो अच्छा आदिवासी है वैसे होंगे, अच्छा शिकार करते होंगे, नहीं। यहाँ पे हम जब ने जब गोंड्स पढ़ा तब हमने देखा, गोंड्स के बारे में जाना कि ये लोग रूल भी करते थे, सिर्फ ये नहीं था कि ये ट्राइब्स थे तो जंगलों में बिता रहे हैं, इन्होंने रूल भी, रूलिंग भी करते थे, ठीक है, किंगडम्स वगैरह भी इन्होंने बनाए थे, उसको एक्सपेंड भी किया था, तो ये सब था इनका। उसी में एक और आपकी कम्युनिटी आती थी द अहोम्स, ये भी एक ट्राइबल कम्युनिटी थी, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। अब देखिए ये जो अहोम्स थे ये कहाँ से आए थे, ये आए थे Ahoms migrated to the Brahmaputra valley from present day Myanmar in the thirteenth century. Thirteenth century यानी याद रखिए जब दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई थी उस टाइम पे आपकी अहोम्स आ गए थे। कहाँ से आए थे ये? माइग्रेट हुए थे म्यांमार से आ गए थे ब्रह्मपुत्र में। ब्रह्मपुत्र जो आपकी वैली है ना, दिखाता हूँ यहाँ देखिए, ये आपको दिख रहे हैं अहोम्स, अहोम्स के बारे में बताया था। और ये गोंड, गोंड्स मैंने आपको बताया था सेंट्रल इंडिया में ही है, गोंडवाना के पास, ये आपके गोंड्स रहे, ठीक है। तो अहोम्स देखिए ये कहाँ से आए थे आपके, म्यांमार से आए थे, ब्रह्मपुत्र वैली पे इन्होंने अपना स्थापना की थी, अपनी ट्राइबल कम्युनिटी की शुरुआत की थी हमारे सब कॉन्टिनेंट में, ठीक है। उसके बाद देखिएगा, उसके बाद देखिएगा तो they created a new state by suppressing the older political system of the Bhuyan landlords. अब देखिएगा तो ये लोग जब आए थे तो इन्होंने को पावर चाहिए थी, तो इन्होंने क्या किया था, वहां पे जो ओल्ड कोई पॉलिटिकल सिस्टम था, कोई लैंडलॉर्ड वगैरह थे, भुयान्स नाम था उनका, उनको हरा दिया था एंड वहां पे इन्होंने कब्जा कर लिया था, अपनी पावर बिठानी शुरू कर दी थी। कब? थर्टींथ सेंचुरी में, ठीक है। During the sixteenth century they annex the kingdoms of Chutiyas 1523 and Koch Hajo 1581 and subjugated many other tribes. अब देखिए इन्होंने क्या हुआ था, सिक्सटीन्थ सेंचुरी के आसपास आते आते इन अहोम्स ने क्या किया था कि इन्होंने एक किंगडम था चुटियास 1523 में उनको हरा दिया था, ठीक है, उन पे जीत हासिल की थी। फिर आपका एक और किंगडम था कोच हाजो, इनको 1581 में इनको भी हरा दिया था। याद कीजिएगा, देखिए 1523 में तो दिल्ली सल्तनत एकदम खत्म ही हो गई थी एंड 1581 के आते आते अगर आप देखिएगा तो मुगल एम्पायर की शुरुआत हो चुकी थी एंड लगभग 50 ईयर्स हो चुके थे मुगल एम्पायर को इंडिया में आए हुए, ठीक है। And subjugated many other tribes, and इन्होंने और भी अलग अलग ट्राइब्स को हराया था, ठीक है। तो मतलब ये अगर देखिएगा तो उस पूरे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में सबसे जो most powerful and settled community अगर आपको दिखती थी, ठीक है, तो वो अहोम्स ही थे, अहोम्स थे, ठीक है। The Ahoms built a large state and for this they used firearms as early as the 1530s। देखिए बड़ी कमाल की बात है, बड़े कमाल की बात है। अगर आप देखिएगा तो इंडिया में सबसे पहले तोपे कौन लेके आया था? बाबर लेके आया था 1526 में, ठीक है, 1526 में बाबर लेके आया था। पर अगर यहाँ देखिएगा तो अहोम्स ने भी अपनी एक लार्ज स्टेट बना ली थी, इनके पास भी आर्मी वार्मी थी, ठीक है। इन्होंने भी फायर आर्म्स यानी तोपे वगैरह यूज करना शुरू कर दिया था, बारूद का यूज इन्हें भी आ गया था, ठीक है। और 1530 में, यानी ज़्यादा टाइम नहीं था, 1526 में आपका बाबर लेके आया एंड 1530 में इन्होंने भी यूज करना शुरू कर दिया था फायर आर्म्स को अर्ली। तो ये अगर आप देख, तभी तो इन्होंने बैंड बजा दी थी मुगलों की, मुगलों की एकदम बैंड बजा के रख दी थी। By the 1660s they could even make high quality gunpowder and cannons. अगर आप देखें तो 1660 तक तो ऐसा हुआ कि इन्होंने क्या किया, ये लोग खुद से अब हाई क्वालिटी गन पाउडर्स भी बनाने लग गए थे एंड कैनन्स वगैरह इन्होंने बनानी शुरू कर दी थी। तो सोच रहे हैं मतलब ये ट्राइब थी, अगर आप देख के लग सकता है कि इसे हम ट्राइब्स कहेंगे, वो वाले ट्राइब्स जो आपके मन में एक विचारधारा बन चुकी होती है कि जो तीर बांध लेके चल पड़े शिकार करने, नहीं ना, तो ये फर्क है।
अब चलिए आगे देखें। However the Ahoms faced many invasions from the south west. अगर साउथ वेस्ट से अगर आप देखिएगा तो काफ़ी सारे इन्वेजन्स आपको देखने को मिले थे। ये रहे आपके अहोम्स कम्युनिटी, ठीक है। तो साउथ वेस्ट से जो इन पे इन्वेजन्स वगैरह हो रहे थे, इन्होंने उसका भी सामना किया एंड उनकी भी मतलब तूती बजा दी थी। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये रहे आपके अहोम्स, ब्रह्मपुत्र के किनारे देख रहे हैं, इन्होंने चुटियास को भी हराया था, ठीक है। काफ़ी सारे इन्होंने यहाँ पे कब्जा कर लिया था, ठीक है। तो यहाँ देखिए म्यांमार से आए थे, ब्रह्मपुत्र वैली के किनारे आसपास बैठ के इन्होंने अपनी किंगडम की शुरुआत कर दी थी। इन 1662 मुगल्स अंडर मीर जुमला, ठीक है, अगर देखिएगा सोलह सौ बासठ में क्या हुआ, मुगल्स के देखिए मुगलों ने ना इन पर आक्रमण किया था। किसके अंडर में आक्रमण किया था मुगलों ने? मीर जुमला जो थे उनके अंडर में इन्होंने अहोम किंगडम पे आक्रमण किया। In 1662 the Mughals under Mir Jumla attack the Ahom kingdom. Ahom kingdom पे मीर जुमला ने अटैक किया था। अब देखिए जब इन्होंने अटैक किया था तो अहोम्स बहुत मतलब तगड़ी तरीके से लड़े थे, फिर भी वो हार गए थे, ठीक है। Despite their brave defence the Ahoms were defeated, but direct Mughal control over the region could not last long. अगर देखिएगा अगर आप तो लगभग अहोम्स ने ना 600 सालों तक ना राज किया था। इनका ऐसा नहीं था कि अगर ब्रिट सॉरी मुगलों ने इनको हराया था तो पूरी तरीके से अहोम्स का सफाया कर दिया था, एक छोटा पोर्शन हराया था, ठीक है, उनके किंगडम का, ठीक है। ऐसा नहीं हुआ था कि अहोम किंगडम मतलब सत्यानाश हो गया, खत्म हो गया, अब नहीं उठ पाएगा। मुगलों से भी ज़्यादा, दिल्ली सल्तनत से भी ज़्यादा आपका रूल किया था किसने? अहोम किंगडम ने रूल किया था। लगभग एटीन्थ सेंचुरी में तक इन्होंने रूल किया था, थर्टीन सेंचुरी से देखिएगा तो आप तो मतलब इतना इन्होंने मतलब इतने सालों के लिए इन्होंने रूल किया था, सैकड़ों सालों के लिए, मुगलों से भी ज़्यादा एंड आपके दिल्ली सल्तनत से भी ज़्यादा, ठीक है। तो मुगलों ने इनको हरा दिया था, किसके अंडर में? मीर जुमला के अंडर में इसे हरा दिया इन्हें, अहोम्स को। उसके बाद देखिए उन्होंने ना कुछ एरिया को तो थोड़ी देर के लिए कंट्रोल किया, पर वो ज़्यादा दिन तक वहाँ टिक नहीं पाए। कौन नहीं टिक पाया? मुगल का कंट्रोल नहीं टिक पाया ज़्यादा दिन तक। कहाँ पे? नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, जहाँ पे अहोम्स का किंगडम था। The Ahom state dependent upon forced labour. देखिए जो अहोम थे ना, यहाँ पे फोर्स्ड लेबर की प्रथा थी, मतलब देखिएगा तो या अहोम्स के मतलब जितने भी आपके क्लैंस वगैरह कबीले जो हम कहते हैं वहाँ पे थे, अहोम्स वगैरह में जो रीजन्स वगैरह थे, देखिए those force, those forced labour, जो फोर्स्ड लेबर थे वो कहाँ से आते थे आपके, उनको हम पैक्स कहते थे। देखिए जो फोर्स्ड लेबर जो स्टेट के लिए काम करते थे ना, उनके लिए हम पैक्स कहते थे। देखिए यही जो टर्म्स वगैरह होती है ना आपके पैक्स वगैरह, ठीक है, ये सिक्स पैक्स की बात नहीं कर रहे हम, एप्स वगैरह की नहीं। अब यहाँ पे देखिए क्या कहते थे फोर्स लेबर को? पैक्स कहते थे। कहाँ पे? अहोम्स के किंगडम में, उनके स्टेट में, ठीक है। तो ये लोग फोर्स्ड लेबर लाते थे अपने ही क्लैंस में, मतलब क्लैंस कैसे देखिएगा तो यहाँ पे आपको याद होगा, अगर हमने यहाँ पे गोंड्स में देखा था तो वहाँ पे गढ़ बन रखा था, गढ़ बन रखा था, ठीक है, कितने सारे गढ़ बन रखे थे, उसमें कितने सारे विलेजेस आते थे, तो वहीं यहाँ पे क्लैंस वगैरह बन रखे थे, ठीक है। तो उसमें से भी कितने विलेजेस थे, उन सब विलेजेस में से आपको क्या बोलता, बोलते थे कि रोटेशन वाइज आपके फोर्स्ड लेबर बुलाते थे, वो फोर्स्ड लेबर बुलाते थे एंड अपने किंगडम में काम वाम करवाते थे, कुछ भी काम हो, ठीक है, तो वो काम वाम करते थे। A census of population was taken. अगर देखिएगा तो अहोम्स अपने किंगडम में सेंसस, सेंसस भी कंडक्ट कराते थे, ठीक है, पॉपुलेशन को जानने के लिए कि पॉपुलेशन उन्हें पता चल सके कि, ठीक है, तो ये इसके लिए ये लोग सेंसस वगैरह भी कराते थे। Each village had to send a number of packs by rotation. Each village had to send a number of packs by rotation. अगर देखिएगा तो हर गांव से क्या होता था, जो आपके फोर्स्ड लेबर थे जिन्हें हम पैक्स कहते थे, ये रोटेशन वाइज अपने आप को मतलब सेंड करते रहते थे, ठीक है। स्टेट की मतलब वर्क में कुछ काम है, स्टेट में काम है, कुछ रोड मतलब रोड समझ लीजिए कुछ बन रहा है या बिल्डिंग्स वगैरह बन रही, किंगडम्स में कुछ मरम्मत वगैरह करनी है, तो उसके लिए किसको बुला लिया जाता था, पैक्स वगैरह को बुला लिया जाता था। People from heavily populated areas were shifted to less populated places. अगर आप देखिएगा जब ये लोग सेंसस कराते थे तो इनको पता चल जाता होगा कि किस गांव में कितने बंदे रहते हैं, ठीक है, और कौन सा गांव ऐसा है जहां पे ज़्यादा लोग नहीं है। तो इन्होंने पॉपुलेशन मैनेजमेंट के लिए, पॉपुलेशन मैनेज करने के लिए क्या करते थे, ये जिस गांव में कम लोग रहते थे ना, उस गांव में कुछ लोग भेज देते थे जहां पे ज़्यादा लोग पाए जाते थे, ठीक है। मतलब यहाँ अगर आप देखिएगा तो मूवमेंट होता था लोगों का डेंस पॉपुलेटेड एरियाज से लेस पॉपुलेटेड एरियाज में, ठीक है। जो डेंसली, डेंसली पॉपुलेटेड आपके जो विलेजेस वगैरह थे, क्लैंस थी, उनसे इनको ट्रांसफर कर दिया जाता था कुछ बंदों को लेस पॉपुलेटेड एरियाज में, ठीक है। By the first half of the seventeenth century the administration became quite centralised. अब यहाँ पे देखिएगा तो सत्रहवीं शताब्दी तक आपको क्या देखने को मिलता था, यहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन था अहोम्स का, ये सेंट्रलाइज था, यानी किंगडम के अधीन ही इनका पूरा किंगडम जो राज्य था ये चलता था। Almost all adult male served in the army during the war, ठीक है, इसराइल थी ये लोग, ठीक है, इसराइल का मॉडल फॉलो करते थे, मतलब सारे जो अडल्ट मेंबर मेल्स थे इनको तैयार किया जाता था आर्मी के लिए, ठीक है, कि कभी भी पता चले लड़ाई हो जाए तो आप सर्व कर पाओ। इसराइल में भी ऐसा ही होता है, सबको कंपलसरी कुछ ना कुछ दिनों की मिलिट्री ट्रेनिंग मिलती है, ठीक है। At other times they were engaged in building dams. Other times देखिए जो फोर्स लेबर का काम क्या होता था यहाँ पे, ज़्यादातर समय ये लोग बिल्डिंग डैम्स वगैरह बनाने में, irrigation system and other public works में इनका काम जाता था। The Ahoms also introduce new methods of rice cultivation. देखिएगा तो अहोम्स ने नया मेथड निकाल दिया था। किसका नया मेथड निकाल दिया था? राइस को कल्टीवेट करने का इन्होंने एक नया मेथड निकाल दिया था, ठीक है। तो मतलब अगर देखिएगा तो एक प्रॉपर ये किंगडम था, प्रॉपर एक जैसा राज्य चलना चाहिए वैसा ये लोग वर्क कर रहे थे अहोम्स, ठीक है।
एंड ये लोग देखिएगा तो अगर इनके वेशभूषा मैंने फ़ोटो डाली नहीं है, इनकी जो वेशभूषा होती थी राजाओं की या जो रूलर्स वगैरह होते थे, ठीक है, या रिच पर्सनस होते थे, उनकी वेशभूषा देख के लगेगा नहीं कि ये ट्राइब्स थे, ठीक है। ट्राइब्स जो हम सो कॉल्ड समझते हैं कि वो जंगलों में रहते थे, आदिवासियों से जिन्हें हम डिनोट कर देते हैं, ठीक है। Ahom society was divided into clans और खेल्स। जैसे मैंने कहा था आपकी जो अहोम सोसाइटी थी ये क्लैंस में विभाजित की गई थी एंड इन क्लैंस को हम क्या कहते थे, खेल्स कहते थे, ठीक है। क्लैंस कहते थे आपको जैसे कि पता है कहाँ पे, किसको, खेल्स कहते थे क्लैंस को अहोम सोसाइटी में। वहीं मैंने आपको कल गोंड से पढ़ाया था, तो गोंड्स जो सोसाइटी थी वहाँ पे, वहाँ पे जो गढ़ बटा बांट रखे होते थे उस पूरे गढ़ को मिला दे तो क्या कहते थे, गढ़ कटंगा कहते थे। याद है ना शब्द वो, गढ़ कटंगा। तो याद रखा करिए, ये सब शब्द आपको बहुत ज़रूरी होते हैं। कभी पूछ लिया जाए एग्जाम में, कहते बताइए क्या है, तो आप मतलब भूल गए, ऐसे काम वाम नहीं करने। There were very few caste of artisans, so artisans in the Ahom areas came from adjoining kingdoms. यहाँ पे अगर आपको देखिएगा ना तो आर्टिसंस वगैरह ज़्यादा नहीं मिलते थे, तो कभी भी कुछ आर्टिसंस वगैरह की कुछ बनाना बनाना हो ज़रूरत पड़ती थी, ये लोग बाहर से बुलाते थे। A khel often controlled several villages. जो एक खेल होता था यानी क्लैन जो होता था, इसके अधीन में आपके काफ़ी सारे विलेजेस वगैरह आते थे, ठीक है। जैसे उसमें था ग्रह कटंगा में भी जो आपके कितने सारे ग्रह थे उनके अंदर भी आप अंडर में भी देखिएगा तो कितने सारे चौरासी, चौरासी याद है ना, 84 विलेजेस, ऐसा सिस्टम था, ठीक है। The peasant was given land by his village community. जो एक पीजेंट होता था ना, ठीक है, विलेज कम्युनिटी ने एक पीजेंट को दे दिया, लैंड दे दिया, ठीक है। Even the king could not take it away without the community's consent. अब देखिए जो विलेज कम्युनिटी थी ना, उन्होंने एक पीजेंट को वर्क लैंड दे दिया, ठीक है। अब पता नहीं क्यों लैंड दे दिया, हो सकता है एग्रीकल्चर के लिए दे, दे दिया हो या फिर सोने के लिए दे दिया हो, ठीक है, सोने, आ, सोने के लिए। तो फिर उसमें क्या होता था ना, जो किंग होता था ना उस राज्य का, यानी अहोम का जो किंग होता था, वो भी उससे वो लैंड छीन नहीं सकता था, तब तक नहीं छीन सकता था जब तक जो विलेज कम्युनिटी है वो अपनी परमिशन ना दे दे, अपना कंसेंट ना दे दे, तब तक उनका किंग भी उस लैंड को छीन नहीं सकता था। Originally the Ahoms worship their own tribal gods. Originally देखिएगा जो अहोम्स थे ना, ये खुद के अपने भगवान जो होते थे, ट्राइबल गॉड्स जो वगैरह होते थे, इन्हीं की पूजा करते थे, ठीक है। During the first half of the seventeenth century however the influence of Brahmans was increase. मतलब हर जगह अगर देखिए ना, हर किंगडम में तो आपको ब्राह्मण्स की जो इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस थी ना, ये देखने को मिल ही जाती है, मिल ही जाती है, बिल्कुल देखने को मिल जाती है, जितना हमने अभी तक पढ़ा है। अगर first half of the seventeenth century अगर देखिएगा तो यहाँ पे भी आपको अहोम किंगडम में भी क्या हुआ था, ब्राह्मण्स का जो इन्फ्लुएंस था ना, ये आपको इंक्रीज होता हुआ देखता था। Temples of Brahmans were granted, temples and Brahmans were granted land by the king. जो टेम्पल्स वगैरह होते थे, ठीक है, टेम्पल्स, ठीक है, मतलब टेम्पल्स एंड ब्राह्मण जो होता था ना, लैंड वगैरह दे दिए जाते थे कि इसको ब्राह्मण्स को किंग दे देता था, ग्रांट कर दिया। मतलब ये भी आपने कई हमने किंगडम्स में देखा है कि किंग क्या करता है, लैंड्स वगैरह दे देता है किसको, ब्राह्मण्स को। In the reign of Shiv Singh 1714 to इनका इतना काल था, Hinduism became the predominant, uh, predominant religion. देखिएगा इन द रेन ऑफ, जब राजा आपके शिव सिंह थे आपके अहोम के, तब यहाँ पे आपको हिंदुइज्म की पॉपुलैरिटी देखने को मिलती है अहोम किंगडम में, ठीक है। एक प्रीडोमिनेंट रिलीजन बन के उभरता है आपका इस रीजन में। But the Ahom kings did not completely give up their traditional beliefs after adopting Hinduism. पर तब भी देखिएगा ना क्या था कि अहोम जो किंग्स थे ना, इन्हें पता था कि हाँ हिंदुइज्म हम फॉलो कर रहे हैं, हिंदुइज्म उभर रहा है, फिर भी इन्होंने जो अपना ट्रेडिशनल, जो मतलब ट्रेडिशनल था ना, ट्रेडिशन था, उसको मतलब नहीं छोड़ा, उसको पूरी तरीके से नहीं छोड़ दिया, ठीक है। अब उन्होंने हिंदुइज्म अपना लिया तो ऐसा नहीं था कि उन्होंने अपनी पूरी मतलब ट्रेडिशन छोड़ दी, सत्यानाश कर दिया, नहीं, ऐसा उन्होंने नहीं किया, उन्होंने उसको भी फॉलो किया। एंड जैसे जैसे हिंदुइज्म उदय हो रहा था तो वैसे इनका चलता गया। Ahom society was very sophisticated. देखिएगा आप ये भी देखिएगा तो अहोम की जो सोसाइटी थी बहुत ही ज़्यादा आपको सोफिस्टिकेटेड देखने को मिलती थी। कैसे? Poets and scholars were given land grants. Poets and scholars वगैरह भी जो होते थे, ठीक है, पोइम वगैरह लिखते हैं स्कॉलर्स जिनके बाद ज़्यादा पढ़ाई वढ़ाई करते होंगे, पढ़े लिखे जो इंसान होते थे, उनको भी आप देखिएगा तो लैंड वगैरह ग्रांट दे दिया जाता था। मतलब लैंड ग्रांट की देखिएगा तो फैसिलिटी आपको हर किंगडम में मिल जाती थी स्कॉलर्स को और पोएट्स को। थिएटर वॉज एनकरेज, यहाँ पे भी देखिएगा तो थिएटर भी मतलब अगर एक्टिंग वगैरह जो होती है यहाँ पे भी इन्होंने शुरू कर दी थी उस टाइम पे, मतलब थिएटर भी अच्छा खासा यहाँ पे था, ठीक है। Important works of Sanskrit were translated into local language. अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स वगैरह थे संस्कृत के, इसको लोकल लैंग्वेज में भी ट्रांसलेट किया गया था। लोकल लैंग्वेज कैसे हो सकती है आपकी, आसामीज वगैरह मान लीजिए, ये सब लोकल लैंग्वेज वहाँ की, इन सब में ट्रांसलेट किया गया था। हिस्टोरिकल वर्क्स नोन एज बुर्जनीज, देखिए बुरांजीज, जो आपके देखिए ये टर्म आपको याद रखनी है, ऐसे ऐसे टर्म्स जो होते हैं ये आपको याद रखने होते हैं। अब कुछ हिस्टोरिकल वर्क्स थे जैसे बुरांजीज वर ऑल्सो रिटर्न, इसी टाइम पे बुरांजीज वगैरह भी लिखे गए थे, मतलब वो अहोम सोसाइटी को पूरा ऐसा मान लीजिए किंगडम को बताते थे, ठीक है। और first in the Ahom language and then in Assamese, पहले इसको अहोम भाषा में लिखा गया था, बाद में इसे असमीज में क्या किया कर दिया गया, ट्रांसलेट कर दिया गया था, ठीक है। तो दोस्तों आपका अगर ये देखिएगा तो हमने दो टॉपिक आपके किए थे, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो हमने गोंड्स के बारे में पढ़ाई की थी, ठीक है, गोंड्स कम्युनिटी के बारे में पढ़ा था, ग्रह कटंगा, ये सब आपने टर्म्स जाने थे, ठीक है। उसके बाद आज हमने अहोम्स के बारे में पढ़ा, ठीक है। I hope आपको समझ में आएगा। इन दो कम्युनिटीज़ के बारे में पढ़ा और इन दो कम्युनिटीज़ के बारे में पढ़ने पे आपको कम से कम इतना पता चल ही गया होगा कि हमेशा यही नहीं होता कि ट्राइबल्स के बारे में अगर हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो वो मतलब हंट करने निकल गए एकदम, ठीक है। काफ़ी सारी अपनी मूवीज़ वगैरह में भी देखा होगा कि वो पीछे से मारते हैं तीर, तो हमेशा वही वाले नहीं होता कि पीछे से मारा गले में चुभ गया बंदा बेहोश, या जानवरों का शिकार कर रहे हैं, ऐसा हमेशा नहीं होता है, ठीक है।
इन दो कम्युनिटीज से हमने जाना। अब देखिए हम दोस्तों कंक्लूजन देखते हैं कि आखिर इस चैप्टर से हमने मतलब सीखा क्या, मतलब हमने पढ़ा क्या इस चैप्टर में। अब आप बोलेंगे कि नहीं हमने पढ़ा ट्राइब्स के बारे में पढ़ा, बिल्कुल पढ़ा, नोमैड्स के बारे में पढ़ा, बिल्कुल पढ़ा, सेटल्ड कम्युनिटीज़ के बारे में पढ़ा, हमने बिल्कुल जाना गोंड्स वगैरह के बारे में, ये जो सारे सेटल्ड वगैरह गोंड्स अहोम्स ये सारे सेटल्ड कम्युनिटीज़ ही तो थे, एक जगह आके ठहर गए, ठीक है, फिर आराम से राज किया, तो इनके बारे में जाना। अब उसके बाद देखिएगा, तो अब देखिए कंसिडरेबल सोशल चेंजेस, अगर हम कंक्लूजन देखें, considerable social changes took place in the subcontinent during the period we have examining. अगर आप यहाँ पे देखिएगा, जब तक हमने यहाँ जितना हमने टॉपिक अगर तीनों पार्ट अगर आप देखेंगे ढंग से, दोनों पार्ट अगर आपने किए होंगे, तो हमने क्या पढ़ा था, काफ़ी सारे आपको सोसाइटी में चेंजेस वगैरह देखने को मिल रहे थे। जैसे जैसे आपके ट्राइबल ग्रुप्स थे ये उभर रहे थे, बड़े बड़े हो रहे थे, तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे चेंजेस वगैरह देखने को मिल रहे थे, ठीक है, ट्राइबल किंगडम्स बन रहे हैं, ठीक है, Varna based society and tribal people constantly interacting with each other. अब देखिए इसमें भी आपको क्या था, जो वर्णा बेस्ड सोसाइटी यानी जो कास्ट बेस्ड जो सोसाइटी थी आपकी, ठीक है, जो सो कॉल्ड आपकी कास्ट बेस्ड सोसाइटी जो मैंने आपको पढ़ाई थी, एंड यहाँ पे भी अगर एक तरफ आपकी कास्ट बेस्ड सोसाइटी एंड दूसरी तरफ आपकी ट्राइबल बेस्ड जो सोसाइटी थी, ट्राइबल पीपल्स थे, इनके बीच में लगातार इंटरेक्शन जैसे जैसे बढ़ रहा था वैसे वैसे आपको क्या देखने को मिलता है कि वर्णा सिस्टम में ना कई कई रिलीजन्स वगैरह भी, मतलब जातिज वगैरह भी इसी सिस्टम से निकल के बनते हैं, निकलते हैं। और अगर देखिएगा तो ट्राइबल पीपल भी अपने आप को ना वर्णा सिस्टम यानी एक कास्ट बेस्ड सोसाइटी में जाने को मजबूर हो जाते हैं। राजपूत में आपने देखा होगा कई सारे ऐसे किंगडम्स थे, मतलब राजा थे जिन्होंने अपने आप को राजपूत में कन्वर्ट किया था, यज्ञ वगैरह करा के या मैरिज वगैरह करके। This interaction caused both kinds of society societies to adapt and change, ठीक है, ये हमने देखा। There were many different tribes and they took up diverse livelihoods, ये भी हमने पढ़ा, काफ़ी सारे ट्राइब्स के बारे में पढ़ा, उनकी लाइवलीहुड के बारे में पढ़ा, डाइवर्स लाइवलीहुड कैसे जीते थे वो लोग। Over a period of time many of them merged with caste based society. धीरे धीरे क्या हुआ था, यही जो आपकी जो ट्राइबल सोसाइटीज थी धीरे धीरे कास्ट बेस्ड सोसाइटीज में मर्ज होना शुरू हो गई थी, ये भी हमने जाना था। Others, however, rejected both the caste system and Orthodox Hinduism. Some tribes established extensive states with well-organized systems of administration. ये भी हमने पढ़ा। काफ़ी सारे जो आपके ट्राइबल जो ट्राइब्स थे, इन्होंने एक वेल मतलब अपना एक किंगडम, अपना एक स्टेट जो था ये एस्टेब्लिश किया, अपना एक राज्य बनाया, ठीक है। एंड जहाँ पे आप अगर देखिएगा तो वेल ऑर्गेनाइज सिस्टम दिखता था आपको, किस चीज़ का एडमिनिस्ट्रेशन आपको अच्छे से देखने को मिलता था। दो किंगडम्स के बारे में हमने पढ़ा, गोंड्स और अहोम्स के बारे में, तो आप इतना तो जान ही गए होंगे। Thus they became politically powerful, ये लोग पॉलिटिकली भी पावरफुल हुए। This brought them into conflict with larger and more complex kingdoms and empires. अब जैसे जैसे ये पॉलिटिकल पावरफुल होते हैं तो धीरे धीरे क्या होता है, ये लोग ना कॉन्फ्लिक्ट में पड़ जाते हैं। अब जैसे जैसे पावर में बढ़ेंगे तो बहसबाजी तो होगी, लड़ाई हो रही है, तो ये लोग भी, इनकी भी कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाती थी बड़े बड़े एम्पायर से। मुगलों, मुगल एम्पायर से देखा इनकी मतलब झड़प शुरू हो जाती थी। तो ये आपको देखने को मिलता है। और इसी के साथ दोस्तों आपका ये चैप्टर हो गया समाप्त, ठीक है। बहुत चीज़ें हमने इस चैप्टर में जानी, तीन पार्ट में बना।
लंबा लेक्चर था इसलिए मैंने इसको तीन पार्ट में कर दिया, नहीं तो आप भी बोर हो जाते, ठीक है। बोर नहीं होता होना चाहिए ना पढ़ाई में कभी भी, वैसे पढ़ाई में कभी भी बोर नहीं होना चाहिए, पर आपके आसानी के लिए मैंने क्या किया था, इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया था। तो बस दोस्तों आपका चैप्टर आज ख़त्म होता है, ठीक है। उम्मीद है आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आएगा। इंटरेस्टिंग चैप्टर था, मज़ेदार एंड ऑसम यार, जस्ट ऑसम चैप्टर था। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी आपको, काफ़ी सारे जो हमने ट्राइबल जो ग्रुप्स थे उनके नाम सुने, ठीक है, उनकी लोकेशन देखी, कहाँ पाए जाते थे पूरे सब कॉन्टिनेंट में, आपके किस किस रीजन में कौन कौन सी ट्राइबल कम्युनिटीज़ पाई जाती थी, ये हमने देखा और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट था। फिर आपने गोंड्स ट्राइब्स के बारे में, नोमैड्स वगैरह के बारे में, सेटल्ड कम्युनिटीज़ के बारे में हमने जाना, बहुत चीज़ें जानी। तो वही कहूँगा दोस्तों, पढ़ाई कीजिए, अच्छे से कीजिए। आज शाम को आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी का एक देखने को मिलेगा। अगर देखिएगा आपको, आपने देखा हो तो हमने जियोमॉर्फोलॉजी के जो बेसिक सब्जेक्ट टॉपिक्स थे ना, वो कंप्लीट कर दिए। देखिए मैं बेसिक्स इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जियोमॉर्फोलॉजी एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, ठीक है, उसके अंदर काफ़ी सारे आपको सब टॉपिक्स वगैरह देखने को मिलते हैं, पर वो हम डिटेल में करेंगे जब हम फिजिकल ज्योग्राफी करेंगे। अभी मैंने आपको जियोमॉर्फोलॉजी इतनी समझाई है कि जब मैं आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी थ्रू मैप समझाऊंगा तब आपको आसानी हो, पता चले कि अगर मैं माउंटेन्स वगैरह बता रहा हूँ तो आपको यही ना पता चले कि ए माउंटेन्स कैसे पता चले बने, सॉरी माउंटेन्स कैसे बने, लैंड फॉर्म्स बता रहा हूँ डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के बारे में तो आप बोलें कि यार लैंड फॉर्म्स कैसे बने, तो ये सब आपको अगर नहीं पता रहेंगे तो दिक्कत आएगी। तो उसी लिए मैंने आपको ये पढ़ाना शुरू किया था। जियोमॉर्फोलॉजी आपकी थोड़ी बहुत सॉरी कंप्लीट हो गई। हमने जियोमॉर्फोलॉजी में लास्ट चैप्टर आपका वॉल्केनो किया था, उसी के साथ थोड़ा बहुत कंप्लीट हो गया। आप सोचिए वॉल्केनिक एरियाज में बता रहा हूँ मैं, रिंग ऑफ फायर बता रहा हूँ, इस एरिया में आपके अर्थक्वेक देखने को मिलते हैं मैप बेस्ड क्वेश्चंस में। मेजर जो आपके वॉल्केनिक माउंटेन्स है, एक्टिव वॉल्केनोज कहाँ पाए जाते हैं। अगर आपको वॉल्केनो ही नहीं पता होगा तो आप क्या अटेम्प्ट करेंगे, तो इसलिए कराना पड़ा। अब देखिए दोस्तों मैं क्लाइमेटोलॉजी शुरू कर रहा हूँ, क्लाइमेटोलॉजी के भी थोड़े बहुत टॉपिक्स करवाऊंगा। आज देखिए जो आपका टॉपिक होगा ना वो होगा atmosphere composition, composition of the atmosphere हम देखेंगे कि एटमॉस्फेयर में कौन कौन से गैसेस वगैरह, वाटर वेपर, फिर प्रीडोमिनेंट, प्रीडोमिनेंट कुछ सब्सटेंसेस वगैरह जो पाए जाते हैं, प्रोमिनेंट जो आपके सब्सटेंसेस हैं, ये हम देखेंगे क्या होते हैं। तो छोटा सा ये भी टॉपिक होगा आपका। आज शाम को मैं आपको कराऊंगा वर्ल्ड ज्योग्राफी। जैसा मैंने आपको बताया था कि तीन दिन आपकी NCERT की एमसीक्यू चलेगी, Monday to Wednesday and Thursday to Saturday आपकी वर्ल्ड ज्योग्राफी शाम के सात बजे आ जाएगा लेक्चर। तो उसके लिए आपको सिर्फ एक ही चीज़ करनी है, Knowledge Castle को सब्सक्राइब करना है एंड आपको कहीं नहीं जाना है, सब चीज़ आपको यहीं मिल जाएगी Knowledge Castle पे, ठीक है। तो इसके लिए आपको सिर्फ एक चीज़ करनी है, मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो थोड़ा सा तो हक बनता है ना मेरे लिए, मेरा भी आपसे बोलना कि यार आप सब्सक्राइब कीजिए Knowledge Castle को, Knowledge Castle को सपोर्ट कीजिए एंड बस पढ़ाई कीजिए, फिट रहिए, एक्सरसाइज कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, बस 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 अपना गोल अचीव करने पे फोकस कीजिए, ठीक है। तो thank you so much for watching this video lecture, ठीक है। गॉड ब्लेस यू ऑल, Jai Hind.